ऊंच नीच का भेद न माने वही श्रेष्ठ ज्ञानी है। दया धर्म जिसमें हो सबसे वही पूज्य प्राणी है। तेजस्वी सम्मान खोजते नहीं गोत्र बतलाकर, पाते हैं जग में प्रशस्ति अपना करतब दिखलाकर। राष्ट्रकवि रामधारी सिंह दिनकर जी की यह कविता आजमगढ़ के अखिलेश मिश्रा गुड्डू पर सटीक बैठती है, क्योंकि अखिलेश मिश्रा मानव सेवा को ही परम धर्म मानते हैं और ऊंच नीच का भेद किए बिना जो भी उनके दरवाजे पर पहुंचता है उसकी मदद करते हैं। इंसान हो या पशु पक्षी, सबके लिए उनके दिल में दया की भावना रहती है। वैसे आजमगढ़ में अखिलेश मिश्रा गुड्डू किसी पहचान के मोहताज नहीं है, क्योंकि कोई उन्हें बड़ा भाई मानता है तो कोई उन्हें नेता मानता है। वहीं जिले के तमाम लोग उन्हें अपना संरक्षक भी मानते हैं, और हो भी क्यों ना, क्योंकि आजमगढ़ में गुड्डू मिश्रा का घर एक ऐसा घर है जहां किसी भी जाति और धर्म के लोग बिना रोक टोक अपनी समस्याओं के साथ किसी भी वक्त आ सकते हैं। यही वजह है कि आजमगढ़ के लोगों के लिए अखिलेश मिश्रा एक उम्मीद है। अखिलेश मिश्रा को लोग आज भले ही भारतीय जनता पार्टी के नेता के तौर पर जानते हो, लेकिन वह खुद को समाज सेवक ही मानते हैं। उसके पीछे एक बड़ी वजह है, उन्हें ये सेवा भाव विरासत में मिला है। अखिलेश मिश्रा के पिता स्वर्गीय राजेंद्र प्रसाद मिश्रा खुद एक दरियादिल और बड़े समाज सेवी थे। वह हमेशा गरीब मजलूमों के हक की लड़ाई में सबसे आगे खड़े मिलते थे। उनका सपना था कि आजमगढ़ का विकास हो, लोगों को रोजी रोजगार मिले और शहर गरीबी मुक्त हो। लेकिन उनका सपना पूरा होता उससे पहले ही आतताइयों ने उनकी निर्मम हत्या कर दी। आजमगढ़ के विकास का जो सपना पिताजी ने देखा था और गरीब मजलूमों की सहायता का जो बीड़ा उन्होंने उठाया था, उस सपने को अब अखिलेश मिश्रा गुड्डू आगे बढ़ा रहे हैं। जिले को बेहतर बनाने के लिए और लोगों के जीवन स्तर को ऊपर उठाने के लिए उनकी तरफ से हर तरीके का प्रयास किया जा रहा है। अखिलेश मिश्रा गुड्डू हर साल ठंड के मौसम में हजारों गरीब मजलूमों को कंबल वितरण कर उनके आशियाने की व्यवस्था करते हैं। अस्पतालों में लोगों की दवाइयों से लेकर उनके खाने पीने की व्यवस्था भी करते हैं। शहर के जिला अस्पताल में जब भी ब्लड की कमी होती है तो हजारों लोगों का कैंप लगवा कर रक्तदान भी करवाते हैं। यह काम कभी-कभी नहीं बल्कि हर बार होता है। शहर में लोगों को अनाज बांटने से लेकर गौशालाओं में पशुओं के चारा खिलाने की व्यवस्था तक हर बात का ख्याल रखते हैं। इतना ही नहीं, आजमगढ़ का युवा खेल कूद में आगे निकल सके इसके लिए अखिलेश मिश्रा जिले के राष्ट्रीय स्तर हॉकी की प्रतियोगिता भी आयोजित करवाते हैं और जिले से बाहर बच्चों को खेलने के लिए भी भिजवाते हैं। इस साल आई कोरोना वायरस वैश्विक महामारी में अखिलेश मिश्रा गुड्डू गरीबों की मदद के लिए रात दिन सड़कों पर नजर आए।
जहां एक तरफ दिन में उनके घर से लेकर गरीब बस्तियों में अनाज बांटा जा रहा था, वहीं रात में खुद अखिलेश मिश्रा खड़े होकर खाना बनवाते और सड़क पर बांटते नजर आते थे। किसी भी तरीके से कोई भूखा ना सोए, अपनी सामर्थ्य भर लोगों की दिल खोल कर मदद करते थे। lockdown के दौरान अखिलेश मिश्रा द्वारा कई हजार लोगों की मदद भी की गई है। इतना ही नहीं, धर्म कर्म के मामले में भी गुड्डू मिश्रा हमेशा आगे नजर आते हैं, चाहे इबादत हो या अनुष्ठान, दोनों के लिए वह आगे बढ़कर मदद करते हैं। दिवाली हो या फिर ईद, दोनों मौकों पर अखिलेश मिश्रा के घर पर भीड़ होती है। वो कहते हैं ना कि जिनमें अकेले चलने का हौसला होता है, उसके पीछे एक दिन काफिला होता है। आज अखिलेश मिश्रा गुड्डू के साथ उनके काम को देखते हुए स्वतः ही लोग जुड़ते चले जा रहे हैं। वैसे तो अखिलेश मिश्रा भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश कार्यकारिणी के सदस्य भी हैं और पार्टी में उनकी जान पहचान भी बड़ी है। 2017 में आजमगढ़ से विधानसभा का चुनाव भी लड़ चुके हैं, लेकिन उनसे मिलने वालों को कभी ये नहीं लगता कि वह किसी नेता से मिल रहे हैं। वो कहते हैं कि ये तो उनके बीच के उनके शुभचिंतक हैं। यही वजह है कि रात हो या दिन, हर वक्त अखिलेश मिश्रा गुड्डू के आवास पर लोगों का तांता लगा रहता है। अखिलेश मिश्रा गुड्डू को देखकर रामधारी सिंह दिनकर जी की ये लाइनें अनायास ही दिमाग में आ जाती है कि है कौन विघ्न ऐसा जग में, टिक सके वीर नर के मग में। खम ठोक ठेलता है जब नर, पर्वत के जाते पाव खड़। मानव जब जोर लगाता है, पत्थर पानी बन जाता है।